स्वागत है आप लोगों का। और आज हम पढ़ेंगे कि सिस्टम ऑफ पुलिस क्या होती है, पुलियों का निकाय। देखिए, सिस्टम ऑफ पुली क्या होता है। सिस्टम मतलब होता है निकाय। ऐसा पुलियों का सिस्टम जिसमें कम से कम एक फिक्स पुली हो, दो से ज्यादा मूवेबल पुलीज हो, तो वो सिस्टम ऑफ पुलीज होता है। अब सिस्टम ऑफ पुलीज तीन तरह की होती हैं। पहला है फर्स्ट सिस्टम ऑफ पुलीज, दूसरा सेकंड सिस्टम ऑफ पुली और थर्ड है third system of pulleys. First system of pulley में मैकेनिकल एडवांटेज 2 पे पावर n होता है। सेकंड सिस्टम ऑफ पुली में मैकेनिकल एडवांटेज या यांत्रिक लाभ n होता है और थर्ड सिस्टम ऑफ पुली में मैकेनिकल एडवांटेज 2 पे पावर n minus 1 होता है, where n is equal to number of pulleys, n is equal to number of pulleys। जितनी पुलियां होती हैं वो n होता है। अगर मान लीजिए फर्स्ट सिस्टम ऑफ पुली में पुलियों की संख्या n is equal to 3 हो, n is equal to 3 हो, तो 2 पे पावर 3 हो जाएगा, ये इसका मैकेनिकल एडवांटेज 8 हो जाएगा। इसी तरह इसमें n हो सेकेंड सिस्टम ऑफ पुली में, तो ये मैकेनिकल एडवांटेज 3 होगा। और इसमें क्या होगा, थर्ड सिस्टम ऑफ पुली में अगर n is equal to 3 हो तो 8 माइनस 1 is equal to 7 होगा मैकेनिकल एडवांटेज। अब जो थर्ड सिस्टम ऑफ पुली होता है वो फर्स्ट सिस्टम ऑफ पुली के जस्ट अपोजिट होता है। Third is opposite to first system of pulleys, third system of pulleys. अगर मान लीजिए सिस्टम ऑफ पुलीज का एफिशिएंसी 100% मान लें, यदि efficiency is equal to 100% means ideal machine इसको मान लें, तो ये 1 हो जाएगा। और उस केस में जो मैकेनिकल एडवांटेज हो जाता है वो वेलोसिटी रेशियो के बराबर हो जाता है। That is first system of pulleys का वेलोसिटी रेशियो 2 पे पावर n हो जाएगा, सेकंड सिस्टम ऑफ पुली का वेलोसिटी रेशियो मैकेनिकल एडवांटेज के बराबर n हो जाएगा, और थर्ड सिस्टम ऑफ पुली में भी वेलोसिटी रेशियो हो जाएगा 2 पे पावर n minus 1, ये हो जाएगा। अगर कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। सिस्टम ऑफ पुलीज के बारे में आपको पूरा बताया जाएगा, पूरा हेल्प किया जाएगा। और अपने मित्रों में भी शेयर करिएगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you very much.